जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देवू, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में।
मैं हूं राजेश।
फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो हम लेकर आए जिसका टाइटल है Padosiyon Sunday Kesa Raha Irfan Pathan ने Kamran Akmal के बारह बजा दिए।
<laughs> भाई पठान भाई, बात एक चीज जरूर बता दूं, संडे हमारे लिए तो अच्छा रहा, पाकिस्तानियों के पता नहीं, वो तो आप पूछ लीजिएगा डायरेक्टली।
हाँ,
बढ़िया खेले भाई पठान भाई। चलिए दोस्तों पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, आशा करेंगे पसंद आएगा, और दोस्तों पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब नहीं के साथ में सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो भैया गुड मॉर्निंग। और भाई संडे कैसा जा रहा है पड़ोसियों? <laughs> यार यार पड़ोसियों, इतना इतनी जलालत हमने जिंदगी में कभी भी किसी के ऊपर नहीं आई देखी थी भाई।
ये नहीं, ये खुशी है या गम है, मतलब इंडिया के मैच हारने और जीतने की?
ये पागलपन है, ये पागलपन है।
अच्छा, ये
एक शेर अर्ज है मेरी तरफ से, जरा गौर से सुनो। <laughs> मेरे शेर सारे ओरिजिनल होते हैं, मैं कॉपी वाला काम नहीं करता। <laughs> टूट जाती है तलवारें जहां जंगे वफा होती है। <laughs> वाह वाह तो बोलो बुतरी वालों। <laughs> वाह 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 वाह। टूट जाती है तलवारें जहां जंगे वफा होती है,
क्या समझते हैं? थोड़ा सा अच्छा, खैर, अच्छा ये यहाँ पे आप देखने वाले देख सकते हैं कि किस तरीके से। अच्छा आ, अच्छा चले थोड़ा सा थोड़ा सा आगे आ जाते हैं, यहाँ पे थोड़ी डिस्टर्ब।
न सजे वो मैदान जहां हारे हिंदुस्तान होती है। <laughs> तो भाई रात को तो काफी ज्यादा अंधेरा हो गया था भाई, शाम ढल चुकी थी। <laughs> पड़ोसी जो है वो एकदम खामोश हो गए थे और बताने की कोशिश ये कर रहे थे कि भाई हम तो सो रहे हैं। <laughs> लेकिन सो नहीं रहे थे, पेड़ के टके सुबह तक जाग रहे थे भैया। <laughs> मजा आ गया भाई। रात को इरफान पठान ने संडे आने से पहले इनके संडे को लात मार दिया भाई। <laughs> तो यार आज मैं जो है जो वीडियो बना रहा हूं, मैं ज्यादा कुछ नहीं पूछ रहा, बस इतना पूछ रहा हूं Padosiyon Sunday कैसा जा रहा
और, और दूसरे
है।
मजा आ गया भाई। रिटायर रिटायर प्लेयर्स ने रात को ऐसी टीम को पहला है जो अभी तक रिटायर भी नहीं हुए, जो अभी तक कंटिन्यू खेल रहे। हम ये नहीं बोलते कि पाकिस्तान मैच हार गए भाई, तुम दुनिया में किसी से भी जीत लो, जलील हिंदुस्तान के हाथ ही होना है भाई। <laughs> जलालत तुम्हारी तकदीर में लिखी है हिंदुस्तान के हाथों। और ऊपर वाला जब सर्टिफिकेट दे देता है ना जलालत का, भाई तो दुनिया में कुछ भी कर ले, कोई भी टीम बना ले, किसी को भी कोच बना ले, जितने भी जो है दो सौ सत्तर प्लस बॉलर लेके आ जाए, लेकिन जलालत तेरी तकदीर में, तेरे मुकद्दर में जलालत लिखी है। और स्पेशली जो जलालत का थप्पड़ जो हिंदुस्तान से पड़ता है ना, <laughs> इसका मजा ही अलग है भाई। पूरा सोशल मीडिया चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है कि हमारे प्लेयर्स को क्या हो जाता है जब ये हिंदुस्तान के आगे जाते हैं। भाई कितना जलील हो रहे हो भाई, एक ही साल में दो दफा पेल दिया हिंदुस्तान ने। मजा आ रहा है भाई। कुछ लोग तो शर्म के मारे पाकिस्तान के हिंदुस्तान की तारीफ पे उतरा है, यार अच्छा खेले हिंदुस्तान वाले, अच्छा खेले भाई, डिजर्व करते हैं। अबे खाक डिजर्व करते। जब यही हिंदुस्तान अगर हार जाता क्या तू ये बोलता कि ये डिजर्व करते हैं? अभी शर्म के मारे बोले हाँ यार हिंदुस्तान के प्लेयर अच्छे खेलते हैं, हमारे तो सारे चक्के हैं, हाफ बिरयानी, शाहिद अफरीदी हाफ बिरयानी कुछ भी नहीं कर पाया, टुक टुक करके खेला। पला पता नहीं मिसबा कैसे खेल रहा था, वो दूसरा बुड्ढा कैसे खेल रहा था। <laughs> भाई बाढ़ में जाओ तुम्हारे बुड्ढे जिस तरीके से भी खेल रहे थे, हमारे बुड्ढे मस्त है भाई। <laughs> और स्पेशली पठानों ने जो पेंटा मारा है ना, ये यहाँ पे ये बोलते हैं ना, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं ये तो पठान है ही नहीं, ये तो इन्होंने सिर्फ अपने नाम जो है वो पठान रखे, असली पठान तो हम हैं। आप पर कल पता चल गया था कौन असली पठान है, किसकी पुसकी निकल गई। असली पठान का पता तब चलता है जब दो पठानों का आमना सामना होता है ना, और जिस पठान का पजामा पड़ जाता है ना वही नकली पठान होता है। और तुम लोगों का तो पजामा भाई रुक ही नहीं रहा, बार बार पट रहा है। यार मैं एक चीज सोच सोच के परेशान हो रहा हूँ भाई, ये पाकिस्तान किसी दिन हिंदुस्तान की वजह से अपनी क्रिकेट टीम खत्म कर देगी, क्रिकेट से जो है बाय बाय कर देगी, बिल्कुल क्रिकेट खत्म कर देगी पाकिस्तान में कि यार ये हिंदुस्तान, ये बी सी सी आई की साजिश है, ये आई सी सी वाले मिले हुए पाईजान फिक्स किया हुआ है।
<laughs> भाई जब भी हिंदुस्तान के साथ मैच होता है तो पाकिस्तान के वो लोग जिसको क्रिकेट के बारे में घंटा कुछ नहीं पता, वो अपने क्रिकेट जो है एक्सपर्ट और जो चैनल्स बना के बैठे हुए हैं, जो दो रुपए के जर्नलिस्ट हैं, उनको जो है बड़ा गौर से वेट कर रहे होते हैं, रुको यार हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट कुछ बोल दे, कहीं पे कोई कुछ निकाल दे कि यार यहाँ पे बी सी सी आई ने चीटिंग की, वहाँ पे बॉल में छिप लगा दिया, बाकी ये लोग जो है ढोल बजाना स्टार्ट कर देते हैं। अब दोस्तों आज कोई नहीं मिल रहा, कोई नहीं बोल रहा कि भाईजान मैच फिक्स, भाईजान हमारी बैटिंग पे हिंदुस्तान बॉल नहीं पत्थर फेंक रहा था। मजा आ रहा है यार, इनको कुछ ना बोलो, इनके ऊपर सिर्फ हंसो भाइयों, इनके ऊपर सिर्फ हंसो और इतना मजा आता है ना, ना इश्क में ना प्यार में, ना इश्क में ना प्यार में, जो मजा है इन कटोरे वालों के हार में। <laughs> भिखारी, हारा हुआ भिखारी, टुका हुआ भिखारी साले। कुछ लोग बोल रहे थे मैच से पहले, बहुत सारे लोगों से जो है वहाँ पे इंटरव्यू किए गई कि भाई ये तो जो है वो वर्ल्ड चैंपियन जो है वो लीग है, आप लोग इतनी बड़ी तादाद में और इतना जज्बे और जज्बात में क्यों हो रहे हो भाई? ये तो कोई वो टीम थोड़ी, हमारी यंग टीम थोड़ी है यार, कोई बड़ा इवेंट थोड़ी हो रहा है आई सी सी का। बोले थे नहीं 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 यार वो तो ठीक है, वो तो हार गए थे, हम सोच रहे थे ये हमारे लेजेंड है, ये लोग जीत जाएंगे, दिल को थोड़ा सुकून मिल जाएगा, जख्मों पे थोड़ी मरम पट्टी आ जाएगी। भाई यहाँ भी पट गया है, अपने अपने लेजेंड्स को गालियां दे रहे हैं भाई। हिंदुस्तान वालों, मानना पड़ेगा तुम्हारे दिमाग को भाई। यंग टीम को तो तुम लोगों ने अपने लोगों से उनके बेइज्जत करवा दिया, इनके लेजेंड को इन्हीं के लोगों से बेइज्जत करवा दिया भाई, जो टीवी चैनल्स पर बैठ के हिंदुस्तान को बोला करते थे कि जो है सिखों के बारह बज गए या फिर वो अर्शदीप सिंह के बारह बज गए, रात को कामरान अकमल के पंद्रह बज गए भाई। शक्ल देखी उसकी, क्या शक्ल बनाई हुई थी, तरस आ रहा था साले पे। टीवी चैनल पर बैठकर लंबी लंबी पुस्कियां पात कर जो है बड़ा इजी होता है, लेकिन खुद मैदान में उतरने के बाद ना पता चलता है कि भाई हवा कितना टाइट है। <laughs> वेल डन भाई, कॉन्ग्रेचुलेशन हिंदुस्तान वालों, दिल खुश हो गया यार। ये मैं कहता हूँ ना यार, ये क्रिकेट जिंदा रहे हमेशा यार, कितना मजा आता है इस क्रिकेट में यार। <laughs> सोचो अगर ये पड़ोसी क्रिकेट में नहीं होता तो यार फिर क्या होता, फिर मजा ही नहीं आता क्रिकेट का। जीत गए हाँ मुबारक हो यार, मजे तो इधर है कि पड़ोसी की पिटाई हो जाए। <laughs>
Thank you दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। युवराज ने वैसे ही कर करके दिखाया जो हम वर्ल्ड कप जीत के आए थे दो हज़ार ग्यारह में, पठान भाइयों ने भी वैसे ही खेला जो दो हज़ार ग्यारह का वर्ल्ड कप हम जीते थे।
हाँ।
और भाई मतलब जो कहते हैं ना माहौल बनाया था वो भी वैसा ही बना, बहुत ही बढ़िया मैच और पाकिस्तानियों को अच्छे से धोया, वो मजा आ गया मेरे को, अच्छे से ठोका संडे के दिन, मस्त संडे बना दिया भाई।
हम्म। तो यार मजा आ गया।
<laughs> बाकी दोस्तों आपको कैसा लगा था वो मैं comment में लिखकर जरूर बता दीजिएगा। फिलहाल आपसे विदाई ले रहे, मिलेंगे और एक नई वीडियो में आपके साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।